नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब परिवार RAJASTHAN CLASSES पर। उम्मीद करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे, आपका परिवार भी उम्दा होगा। देखिए दोस्तों, अगर आप पटवार, वनपाल, वनरक्षक या फिर ग्राम सेवक भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे साथ डेली जुड़े रहिएगा। रात को नौ बजे ये क्लास होती है। हालांकि इन सभी पेपर्स में सबसे पहले पटवार का पेपर होने वाला है और इसी को मद्देनज़र रखते हुए अपन इम्पोर्टेंट जो क्वेश्चन है एग्जाम के लिए एक लायक वो पढ़ रहे हैं। राजस्थान जीके का स्पेशल मॉडल पेपर होगा दोस्तों आपके लिए। सभी भाई बहनें लाइव जुड़ जाइए और आप सभी से निवेदन एक रहेगा कि आप लोग शेयर किया करें क्लास को, ताकि मुझे भी लगे कि हाँ आप लोगों का सहयोग भी काफ़ी अनुकरणीय है ना। तो प्यारे दोस्तों, आज की क्लास को बिना टाइम वेस्ट के स्टार्ट करते हैं। क्लास के अंत तक जुड़े रह के आपको देखना है कि आपके कितने प्रश्न सही होते हैं। देखिए, यूनेस्को लिस्ट में जुड़ा राज्य का दुर्ग कौन सा है? इनमें से वो कौन सा दुर्ग है जो यूनेस्को की लिस्ट में जुड़ा हुआ है? तो दोस्तों राइट आंसर जो है आप सभी का हो जाएगा सर ये तो बहुत आसान है। अब आसान है काफ़ी के लिए, लेकिन काफ़ी के लिए नहीं है ना। तो यहाँ पे आप सभी का राइट आंसर होगा ए ऑप्शन, चित्तौड़ का किला है ना। इसके साथ साथ दोस्तों पहाड़ी किले जैसे आमेर हो गया, जैसे है ना ये चित्तौड़ हो गया, जैसे मैं आपके लिए रणथंभौर लिख देता हूँ, जैसे कुंभलगढ़ लिख देता हूँ, ठीक है, जैसे जैसलमेर लिख देता हूँ, ठीक है। और ये जो किले हैं ना मेरे दोस्तों, ये कुल जो है छः किले इसमें शामिल है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर है कि दसवीं सदी तक लोदरवा जो है ना किस शासकों के अधीन रहा था। ये अच्छा क्वेश्चन लॉक कीजिएगा दोस्तों। दसवीं सदी तक लोदरवा किस शासकों के अधीन था? तो आप सबका राइट आंसर जो होगा वो होगा बी ऑप्शन, ठीक है। क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन हो जाएगा परमारो। काफ़ी भाई बहनें भट्टी भाटी कर रहे हैं, हालांकि भाटी क्या है कि बाद में आए। भाटियों ने क्या किया, परमारों को भगाया यहाँ से, फिर खुद का शासन हुआ। तो पहले यहाँ पर परमार थे, उसके बाद भाटी आते हैं। कब? दसवीं सदी के बाद भाटी आते हैं, ठीक है। आ, अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है ये, राजस्थान में रणछोड़ जी मंदिर कहाँ पर स्थित है? राजस्थान में रणछोड़ जी का मंदिर कहाँ पर स्थित है? आपसे बात करूं, काले संगमरमर की प्रतिमा है इसके अंदर और सरदार सिंह की माजी जाडेजा द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था। जोधपुर आप सभी का सही उत्तर हो जाएगा। सिंपल क्वेश्चन था भाई, ज़्यादा डीपली जाने की आवश्यकता भी नहीं थी। किस महाराणा के द्वारा बनवाए गए सभी मंदिरों में प्रस्तर शैली का उपयोग हुआ है? जल्दी बताइए। सभी भाई और बहनों से निवेदन रहेगा, जल्दी जल्दी बताएंगे तो फिर अपना जो है टाइम वेस्ट नहीं होगा। प्रस्तर शैली का उपयोग हुआ है वो हुआ है महाराणा कुंभा द्वारा निर्मित किए गए मंदिरों में। देखा जाए तो महाराणा कुंभा को मतलब अपन बात करें ना, जो अपने आ, ये बनाई है, जो भी अपने स्थापत्य, स्थापत्य में सब आ जाते हैं, मंदिर है जैसे, है ना, जैसे किले वगैरह हो गए, महल वगैरह हो गए, छतरियाँ हो गई, ठीक है। तो अधिक जो है ना किले स्थापत्य कला का जनक कहा जाता है राजस्थान में इनको, कुंभा को। चलो साहब, राजस्थान में पंचायतन शैली के सर्वप्रथम बनाने वाले मंदिर कौन से? बनने वाले मतलब पंचायतन शैली में बनने वाले सबसे पहले मंदिर कहाँ पर है, कौन से जिले में? तो देखिए दोस्तों ये जोधपुर जिले में है। अब आप कहेंगे सर जोधपुर में ये मंदिर कहाँ पर है पंचायतन शैली में बने हुए? अरे भैया ओसिया में है। सर ओसिया में सभी धर्मों के मंदिर है, तो कौन से? अरे भाई साहब हरिहर मंदिर है, वो जो है ना वो पंचायतन शैली में बना हुआ है। शेर खान नामक किलेदार की कब्र कौन से किले में है मेरे दोस्तों, ये बताना। शेर खान नाम नामक एक किलेदार हुआ करते थे और उनकी कब्र जो है ना कहाँ पर स्थित है। वैसे बात करूं दोस्तों, बलबन का यहाँ पर आक्रमण होता है तेरह सौ अंठानवे में, ठीक है, सॉरी वो तो तैमूर लंग का होता है, तैमूर लंग का होता है तेरह सौ अंठानवे में आक्रमण। लेकिन बलबन के समय जो है ना ये शेर खान यहाँ पर किलेदार था, भटनेर दुर्ग का किलेदार था दोस्तों, ठीक है। और ये दुर्गाध्यक्ष उस समय रखा गया था इसको, तो इसको कहा जाता है कि मतलब जहर देकर मरवा दिया गया था, ठीक है, ऐसी हिस्ट्री है इसकी। चलिए अगला क्वेश्चन है कि दिलवाड़ा मंदिर में कितने प्रांगण बने हुए बताइए। दिलवाड़ा मंदिर में कुल दोस्तों पांच प्रांगण बने हुए हैं। कितने हैं? पांच है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ दोस्तों आपकी, आपके मतलब आसानी के लिए, मतलब आप याद रख सकें। विमल सही, लूणव सही, लूणव लूणव सही, ठीक है, कितने हो गए? दो हो गए सर। तीसरा खारा वसही, खारा वारा वसही लिख देते हैं ना, खारा वारा वसही लिख देना यहाँ पे। और एक हो जाएगा महावीर स्वामी जी, महावीर स्वामी जी का मतलब मंदिर है यहाँ पे, ठीक है। और एक यहाँ पर मैं लिख देता हूँ भीमा शाह। दोस्तों भीमा शाह तो ये उसका नाम है, लेकिन आ, सबसे पहले इसका नाम पड़ा था पितलहर, ठीक है। पितलहर, एक महावीर स्वामी, एक खारा वसही, लूण वसही और विमल सही, ठीक है। तो ये जो है पांच प्रांगण है दोस्तों दिलवाड़ा में। आ, अगला क्वेश्चन है देखिएगा, राजस्थान में मुस्लिम संत मीरा साहब की दरगाह कौन से दुर्ग में? मीरा साहब की दरगाह ये आपसे पूछा जा रहा है। अब आप कहेंगे सर राइट आंसर बहुत आसान है। चलिए आसान है तो राइट आंसर बताइएगा। इन्होंने अपने मतलब प्राण त्यागे थे बारह सौ दो में, ठीक है, ऐसा माना जाता है। राइट आंसर तारागढ़ हो जाएगा। राजस्थान मुस्लिम संत मीरा साहब, दोस्तों मीरा साहब का जो जो रियल नाम था ना वो था सैयद हुसैन, खिंग सवार, ठीक है, सैयद हुसैन खिंग सवार इनका मूल नाम था, ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है, राणा लाखा ने वचनानुसार किस किले को मिट्टी का किला बनाकर जीता था? दोस्तों आप सभी से आज की क्लास के लिए रिक्वेस्ट रहेगी, आज आप सभी को शेयर करना है, ताकि अगर आप आज की क्लास को शेयर करते हैं और मुझे पता चले कि आप लोगों ने रियल में मतलब ये एक सहयोग रूपी अपना समय दिया है, तो मैं आपके लिए सुबह की क्लास भी स्टार्ट कर लूँगा, वो भी पटवार एग्ज़ाम तक। सुने मेरी बात को, पटवार एग्ज़ाम तक आपके लिए मॉर्निंग में इंडियन हिस्ट्री भी पढ़ा लूँगा अगर आप शेयर करते हैं तो। और आपके लिए मैं कंप्यूटर की ऐसी क्लास देने वाला हूँ दो दो ढाई घंटे की, जिसमें पूरा कंप्यूटर आपका क्लियर हो जाएगा और उसमें दोस्तों मैं आपको बता दूं, उसमें उसके अलावा आपको कुछ पढ़ने की ज़रूरत भी नहीं रहेगी। ये विश्वास दिलाता हूँ आपको कि वहाँ से क्वेश्चन ज़रूर बनेंगे। तो आप सभी से हम्बल रिक्वेस्ट है, आज की क्लास को शेयर ज़रूर करना, अभी नहीं तो पूरी देखने के बाद ज़रूर कर लेना, ठीक है। चलिए, तो राणा लाखा, देखिए दोस्तों क्वेश्चन है कि राणा लाखा ने वचनानुसार किस किले को मिट्टी का किला बनाकर जीता था? हालांकि राणा ला माना जाता है कि राणा लाखा को पता ही नहीं चला था, इनके जो सरदार थे उन्होंने इस किले को बनाया था। तारागढ़ वाला जो बूंदी का किला था दोस्तों, इसको बनाकर राणा लाखा ने क्या किया था, इस समय प्रतिज्ञा ले ली थी, अन्न जल छोड़ दिया था कि मैं जो है हाड़ा सरदार, एक हाड़ा सरदार था दोस्तों, ठीक है, हाड़ा सरदार जो था जिसका नाम था, मतलब उसका नाम था कुंभा, ठीक है, हाड़ा सरदार कुंभा, ठीक है, को मतलब हरा कर ही प्रण लेंगे, ऐसी इन्होंने प्रतिज्ञा कर ली थी। उसके बाद क्या हुआ कि तारागढ़ बूंदी की जगह दूसरा किला बनाया था। फिर चलिए गढ़ बींटली पहाड़ी पर, देखिए दोस्तों ध्यान से सुनना, गढ़ बींटली पहाड़ी पर दुर्ग का निर्माण करवाया था, किसने करवाया था? आपने कहा सर अजय पाल चौहान ने करवाया। तो गढ़ बींटली पहाड़ी पर जिसका नाम है तारागढ़, ठीक है। अब ये जो तारागढ़ है ना मेरे दोस्तों, ये उड़ना राजकुमार जिसे हम कहते हैं पृथ्वीराज, ठीक है, पृथ्वीराज की पत्नी के नाम पर I think ये नाम पड़ा गया, रखा गया था, ठीक है, जो मेवाड़ के हुए थे, ठीक है ना। तो ध्यान रखना दोस्तों, यहाँ पे आप सभी का राइट आंसर बी ऑप्शन हो जाएगा। राजस्थान में मराठों का सर्वप्रथम प्रवेश कहाँ से होता है? आप सभी को पता होना चाहिए, भटनेर दुर्ग तो होगा ही नहीं, चित्तौड़ भी नहीं होगा, बूंदी भी नहीं होगा, तारागढ़। तारागढ़ कौन सा है सर? ये बूंदी वाला तारागढ़ है प्यारे दोस्तों, ध्यान रखना। 1734 की बात है, है ना। और कछवाही रानी थी जो, मतलब मैं आपसे बात करूं तो बुद्ध सिंह की पत्नी थी, बुद्ध सिंह की, ठीक है, उसने बुलाया था मराठों को। और अगला क्वेश्चन है आप सभी के स्क्रीन पर कि कौन से दुर्ग के पास भरथरी की गुफा है? भरथरी की गुफा दोस्तों कौन सी कौन से दुर्ग के पास है? मेहरानगढ़ के पास है नहीं, क्योंकि ये जोधपुर में पड़ता है। गागरोन दुर्ग के पास में भी नहीं है, ये अपना झालावाड़ में पड़ता है। अचलगढ़ दुर्ग के पास में है दोस्तों, सिरोही में है जो कि अचलगढ़ दुर्ग। इसकी मैं आपसे बात करूं, इसका निर्माण परमा, परमारों ने करवाया था, ठीक है। इसके पास में एक अचलेश्वर महादेव मंदिर भी है, अचलेश्वर महादेव मंदिर, डोकरे मंदिर भी है, ठीक है नहीं। और अपने अटे जो है कहीं हो तो पचे कि परमार और जो को मंदिर है नहीं अटे ज़्यादातर तो अवशेष ही रियो, ठीक है लारे। पचे कहीं करियो कुंभाजी मौको दे के और इन माते किलो बना दियो और पाछो, ठीक है नहीं। तो अपने राइट आंसर वेलो सी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है, नालीसर मस्जिद जो है ना कहाँ पर स्थित है? राइट आंसर दोस्तों बताइएगा, नालीसर मंदिर कहाँ पर स्थित है? आपने कहा सर सांभर में है, जयपुर में। चलिए सी ऑप्शन लॉक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, गिरवा का अमरनाथ कहलाता है। देखिए दोस्तों क्वेश्चन शानदार है, गिरवा का अमरनाथ किसे कहते हैं? गिरवा का अमरनाथ किसे कहते हैं? गुप्तेश्वर महादेव को, विष्णु मंदिर को, या ए व बे दोनों को? तो देखिए दोस्तों बहुत आसान क्वेश्चन दिया है ये आपको, गुप्तेश्वर महादेव हो जाएगा। गिरवा, गिरवा कहाँ पर है? आपने कहा सर गिरवा तो ये उदयपुर में है। चलिए उदयपुर में है, गिरवा पहाड़ियाँ हैं, ठीक है। ये तो मेवाड़ का अमरनाथ भी इसे ही कहते हैं और गिरवा का अमरनाथ भी इसे ही कहते हैं, ठीक है। और अब आप कहेंगे सर ये हाड़ा पहाड़ियाँ उदयपुर में है, वहीं पर है ना मंदिर? हाँ जी, हाड़ा पहाड़ियाँ कहाँ पर है? ध्यान रखना उदयपुर में है। राजस्थान का कौन सा दुर्ग प्रातःकाल और सूर्यास्त के समय सूर्य की लालिमा से सोने के समान चमकता है? ये चमक कौन सा दुर्ग प्रदान करता है प्यारे प्यारे दोस्तों? राइट आंसर हो जाएगा सोनारगढ़, बी ऑप्शन, जिसे हम कहते हैं गोल्डन सिटी, है ना। हाँ सर, स्वर्ण किला। चलिए अगला क्वेश्चन है, किस दुर्ग को उत्तर भड़ की वाड़ कहा जाता है? उत्तर भड़ की वाड़, उत्तर भड़ की वाड़ कौन से दुर्ग को कहा जाता है? तो दोस्तों राइट आंसर देखिए दो क्वेश्चन बनते हैं यहाँ पे आपके लिए। उत्तर भड़ की वाड़ तो कहा जाता है भटनेर दुर्ग को, और भाटी भड़ की वाड़ किसे कहा जाता है? भाटी भड़ की वाड़ ये जो कहा जाता है मेरे प्यारे दोस्तों ये सो, सोनारगढ़ को कहा जाता है, ठीक है ना। लेकिन काफ़ी भाई बहनों के लिए बड़ा कंफ्यूजन वाला है। उत्तर भड़ की वाड़ आप कैसे याद रखेंगे कि उत्तरगढ़, उत्तर में क्या है? भटनेर है, ठीक है, ध्यान रखना, बस ऐसा ही तो याद रखना, बाकी तो अब क्या है। टूंटिया का होडा और दानीवटा नामक रास्ते किस दुर्ग से संबंधित है? जल्दी बताइए उत्तर। देखिए अच्छा क्वेश्चन है ये, काफ़ी के लिए न्यू होगा, काफ़ी ने पढ़ा है क्योंकि मैंने इससे पहले भी आपको ये क्वेश्चन करवा रखा है। तो टूंटिया का होडा दानीवटा नामक रास्ते किस दुर्ग से संबंधित है? तो राइट आंसर डी ऑप्शन होगा, क्योंकि सिवाना सोनार और जालोर से संबंधित नहीं है, ये कुंभलगढ़ दुर्ग से संबंधित है। मतलब कुंभलगढ़ दुर्ग से पहाड़ी इलाकों में मतलब छोटे-छोटे मतलब तंग रास्ते निकलते हैं, पैदल रास्ते निकलते हैं, ये उस समय काम आया करते थे, लेकिन अब तो शायद ही किसी को ये रास्ते दिखे, बहुत ही मतलब घने पेड़ हो गए यहाँ पे। अगला क्वेश्चन है कि भाई बाकरोल नामक बाकरोल नामक किला जो है ना किस जिले में? अब काफ़ी भाई बहनों को नहीं पता होगा कि राजस्थान में बाकरोल नामक किला भी है क्या। हाँ जी है ना दोस्तों, इस किले को हमीरगढ़ का किला भी कहते हैं, हमीरगढ़ का किला, ठीक है। तो भीलवाड़ा में स्थित है प्यारे दोस्तों बाकरोल का किला। मतलब आपने सुना होगा कि कुल मेवाड़ के चौरासी किलों में से बत्तीस किलों का निर्माण जो है ना, बत्तीस किलों का निर्माण कुंभा ने करवाया। तो ये बत्तीस किलों के अंतर्गत इसका भी नाम आता है हमीरगढ़ के किले का, समझ रहे हैं ना मेरी बात को। अगला क्वेश्चन है, वृहद कथा कोश की रचना किसके द्वारा की गई? वृहद कथा कोश कोश की रचना बोले सर ये मंडन नहीं बल्कि हरिसेन के द्वारा की गई है। मतलब मैं आपको जल्दी से आंसर ही बता दूं, मंडव, मादन और माउगनी होगा, हरिसेन हो जाएगा, ठीक है। मतलब इसकी स्थापना, मतलब स्थापना क्या, सॉरी रचना जो है दसवीं सदी में की गई है, ठीक है। मतलब प्रतिहारों के समय इसकी रचना हुई थी कुल मिला के बात करें तो, है ना। अगला क्वेश्चन है, चंदनी चेरी का मेला कहाँ पर भरता है दोस्तों? जल्दी बताइए, चंदनी चेरी का मेला कहाँ पर भरता है? आपने कहा सर चंदनी चेरी का मेला देशनोक में भरता है। इसे सेवकों का मेला भी कहते हैं, सेवकों का मेला भी कहते हैं, ठीक है। मतलब ये फाल्गुन माह में भरा जाता दोस्तों चंदनी चेरी का मेला बीकानेर के देशनोक में। अगला क्वेश्चन है, जगन्नाथ कछुआ की छतरी कहाँ पर है? तो प्यारे दोस्तों ऑप्शन है देखिएगा, बीकानेर, भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़ या अजमेर। शानदार क्वेश्चन है। जगन्नाथ कछवाहा जयपुर के थे दोस्तों, भीलवाड़ा में इनकी छतरी है। कितने खंभों पर है? बोले सर बत्तीस खंभों पर है, बत्तीस खंभों पर है। और इसका निर्माण कहा जाता कि शाहजहां के द्वारा करवाया गया, शाहजहां के द्वारा करवाया गया, ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है, बांसी दुगारी में तेजाजी का स्थान है। पता है आप सभी को बांसी दुगारी में तेजाजी का स्थान है। ये बांसी दुगारी कौन से जिले में है, है ना, कौन से जिले में, और यहाँ पर मतलब और क्या क्या है ये भी तो जानकारी होनी चाहिए दोस्तों। और यहाँ पर एक सरोवर है, एक प्राचीन किला भी है वैसे, और ये है अपने बूंदी में, बांसी दुगारी बूंदी में है दोस्तों, ठीक है। और यहाँ पर तेजाजी का मंदिर भी है, मतलब तेजाजी की कर्म स्थली रही थी वो। अच्छा, जैसलमेर का दुर्ग जो है ना, ये कौन सा दुर्ग है दोस्तों? गिरी दुर्ग है, वन दुर्ग है, धानवन दुर्ग है या जल दुर्ग है?
दोस्तों जैसलमेर का दुर्ग है ना, ये धानवन दुर्ग है। धानवन दुर्ग मतलब ये होता है कि दूर दूर तक रेत के टीले ही हो, मतलब इर्द गिर्द जो उबड़ खाबड़ भूमि हो, ठीक है, लेकिन यहाँ पर रेत के टीले हैं, धानवन दुर्ग कहलाएगा। ध्यान रखना दोस्तों, गोडाहरा नामक छोटी सी पहाड़ी पर ये निर्मित है वैसे, ठीक है। तो ए ऑप्शन आप सभी का, सॉरी ये हो जाएगा अपना सी ऑप्शन लॉक हो जाएगा। अगला है खातड़ रानी का महल किस किले में बना हुआ है? देखिए दोस्तों खातड़ रानी ये खेता की पासवान थी दोस्तों, है ना। कौन से खेता सर? राणा खेता क्या? हाँ जी, राणा खेता कह लो या फिर क्षत्र सिंह कह लो, ठीक है। राणा क्षत्र सिंह की ये पासवान थी। राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा चित्तौड़गढ़ में, ठीक है। तो इसी का जो पुत्र हुआ था दोस्तों, आप सबको पता होगा, मेरा और चचा, ठीक है, और इन दोनों ने मिलकर मोकल की हत्या भी की थी, है ना। यही जो थी। अगला क्वेश्चन है, मेवाड़ और मारवाड़ की सीमा पर स्थित दुर्ग कौन सा है, ये बताना है। अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। कुंभलगढ़ हो जाएगा। मेवाड़ और मारवाड़ की सीमा पर स्थित दुर्ग जो है ना वो है कुंभलगढ़ दुर्ग। और ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा भी गया है। अब मुझे याद नहीं कि कौन से एग्जाम में, लेकिन हाँ एग्जाम में ज़रूर पूछा गया क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, भटनेर दुर्ग का निर्माण कब हुआ था, ये बताइए। देखिए दोस्तों भटनेर दुर्ग का निर्माण कब हुआ था, ये अच्छा क्वेश्चन है, लॉक कीजिएगा। भटनेर दुर्ग का निर्माण तीसरी शताब्दी में, आठवीं शताब्दी में, पाँचवीं शताब्दी में या दसवीं शताब्दी में। अगर मैं बात करूं इस किले के बारे में, मैं आपको बता चुका हूं, कल की क्लास में मैंने आपको बताया कि इसका निर्माण कब हुआ था। प्रॉपर मैंने बताया था कि दो सौ पचासी ईस्वी में इसका निर्माण हुआ था, है ना। और मैंने ये भी बताया था कि राजा भट्टी का पुत्र हुआ जिसका नाम था, राजा भट्टी का पुत्र हुआ था जिसका नाम था भूपत। भूपत ने इसका निर्माण करवाया था, ठीक है। और इसे उत्तर भड़कीवाड़ कहा जाता है भटनेर दुर्ग को। अगला क्वेश्चन है, राजा वाटी किसकी उपबोली है? दोस्तों राजा वाटी किसकी उपबोली है? मालवी, मारवाड़ी, वागड़ी, इनमें से कोई नहीं। राजा वाटी दोस्तों, राजा वाटी मालवी की तो नहीं है साहब, मारवाड़ी की भी नहीं है। मारवाड़ी की सबसे मतलब प्रचलित उपबोली है गोडवानी, ठीक है, ध्यान रखना। वागड़ी भी नहीं है दोस्तों। राइट आंसर फिर तो अपन डी को ही करेंगे क्योंकि इनमें से कोई है ही नहीं, है ना। और ये राजावाटी जो है ना, ये डुंडाड़ी की उपबोली है, डुंडाड़ी की उपबोली। अब ये डुंडाड़ी कहाँ पर बोली जाती है? बोले सर टोंक और जयपुर क्षेत्र में सर्वाधिक बोली जाती है। अच्छा, डुंडाड़ी की और कोई उपबोलियाँ हैं? हाँ जी है ना, तोरावाटी है, है ना, किशनगढ़ी है, नागरछोल है, चौरासी है, काफ़ी बोलियाँ हैं इसकी। राजस्थान के अतिरिक्त किस राज्य में देवनारायण जी के मंदिर है? राजस्थान के अतिरिक्त कौन से राज्य में? उत्तर प्रदेश में है, एमपी में भी है, हरियाणा में भी है, तो मतलब लॉक करें क्या डी ऑप्शन को? हाँ सर कर दीजिएगा। चलिए बहुत बढ़िया। लेकिन राजस्थान में कहाँ पर? बोले सर आसिंद में है।
ठीक है साहब, आसिंद में भी है। और कहाँ पर है बताइए जिनको पता हो। अगला क्वेश्चन है, विजय राव चूड़ाले किस वंश का राजा था? विजय राव चूड़ाले किस वंश का राजा था, ये आपको बताना है, जल्दी बताइए। चौहान, परमार, भाटी, कछवाहा। क्वेश्चन नया है, ये जैसलमेर का शासक था दोस्तों, ठीक है, और जैसलमेर में भाटी वंश हुआ था, ठीक है ना। अच्छा क्वेश्चन है, और इसका नाम था विजय राव, विजय राव भाटी, है ना, लेकिन इनको इतिहास में विजय राव चूड़ाले के नाम से भी जाना जाता है। वीरम जी और जगमाल के युद्ध का वर्णन किस ग्रंथ में मिलता है, ये बताना है आपको, जल्दी बताइए। अच्छा क्वेश्चन है, है ना। विजयपाल रासो होगा, रणमल चंद होगा, ब्रह्म स्फुट सिद्धांत होगा या वीरमायण होगा। राइट आंसर होगा डी ऑप्शन, वीरमायण। ठीक है दोस्तों, अच्छा क्वेश्चन था, लॉक कीजिएगा डी ऑप्शन। जलदेवी नामक मंदिर किस जगह पर स्थित है, जल्दी बताइए। जलदेवी नामक जो है ना मंदिर किस जगह पर है? टोंक में, फलोदी में, राजसमंद में, भीलवाड़ा में। दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है और एग्जाम में पूछे जाने के लायक है, क्योंकि अभी तक कोई पूछा नहीं गया। टोंक में है, मतलब बावड़ी गांव में। कौन सी गांव में? बावड़ी गांव में है दोस्तों, टोडा राय सिंह के पास में, ठीक है ना, ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है और राइट आंसर आप सबको बताना है, मीराबाई किस पंथ की प्रवर्तक या अनुयायी थी? दोस्तों नाथ संप्रदाय, दादू संप्रदाय, रामानंदी संप्रदाय या फिर इनमें से कोई नहीं। सही जवाब होगा अपना डी ऑप्शन, क्योंकि मीराबाई जो है ना किसी भी पंथ की प्रवर्तक नहीं थी, ठीक है। और मतलब जनश्रुति के अनुसार ये माना जाता है कि ये संत रैदास की शिष्या थी या फिर संत रैदास को ये गुरु मानती थी, ठीक है। बस ये चीज़ ध्यान रखना। और बाकी अगला क्वेश्चन है, लव कुश नामक झरने ठंडा व गर्म किस जिले में है? तो लव कुश नामक झरना दोस्तों ये प्रतापगढ़ में सीता माता अभ्यारण्य में है, ठीक है। और मतलब माना जाता है कि माता सीता ने अंतिम दिन यहीं पर बिताए थे और लव कुश को जन्म भी यहीं पर दिया जाता है, ऐसा माना जाता है, ठीक है। तो राइट आंसर ध्यान रखना, मतलब एक में ठंडा जल निकलता है, एक में गर्म जल निकलता है, ठीक है ना। और लास्ट क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूँ, जिसका जवाब आपको बाहर आके कमेंट सेक्शन में देना है दोस्तों। कलिंजरा नामक जैन तीर्थ स्थल कौन से ज़िले में है? हर भाई हर बहन देंगे आज के प्रश्न का जवाब, हर भाई हर बहन इस प्रश्न का जवाब देंगे बाहर आके कमेंट सेक्शन में। दोस्तों अगर आप पहली बार हैं RAJASTHAN CLASSES पर तो सब्सक्राइब अवश्य करें। अपनी ये डेली रात की 9 बजे क्लास होती है, सुबह आपके लिए 9 बजे टेस्ट होता है। लेकिन अगर आप कहेंगे, अगर आप शेयर करने शुरू कर देंगे तो भैया आपके लिए सुबह इतिहास, भारतीय इतिहास की क्लास में अलग से लगवा दूंगा। अगर आप चाहते हैं कि हाँ लगे तो शेयर वगैरह करिए, ताकि मुझे भी मनोबल मिले कि हाँ भाई आप लोग सुबह और शाम दोनों की क्लासें देखते हैं।
और दोस्तों टेलीग्राम को ज्वाइन करने के लिए टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वेबसाइट का। अब देखिए दोस्तों फिक्स कर लूँ आपके लिए, लेकिन आपका सहयोग ज़रूरी है। सुबह नौ बजे इंडियन हिस्ट्री, ठीक है, इंडियन हिस्ट्री हो जाएगी। उसके बाद शाम के टाइम छः बजे टेस्ट हो जाएगा वेबसाइट पर आपके लिए, ठीक है। और रात को नौ बजे राजस्थान जी के तो है ही है, ठीक है, लेकिन वो भी आपके लिए टॉपिक वाइज, ठीक है ना। तो अगर आप चाहते हैं ना तो भैया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल प्रेस को ज़रूर दबा दीजिएगा और जो है अपने ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। चलिए दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। जय हिंद, वंदे मातरम। और हाँ, ये जो क्लासेस स्टार्ट करूँगा ना तो ये सभी के लिए ज़रूर रहेगी, केवल पटवारी नहीं बल्कि वनपाल वनरक्षक के लिए भी और ग्राम सेवक पुलिस के भी लिए। जय हिंद, वंदे मातरम।